हेलो फिन्स विश्व ट्रेणिंग के तरफ से एक और खुशूर्थ वीडियो लेकर आप लोगों की सेवा में फिर से एक वार हाजना हैं पहले की तरह और यो भाई वंदो अपना किम्ती समय नकाल कर इस चोटी सी वीडियो के साथ चुड़े हैं उन लोगों का पहुत पर देखा है कि आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं सुवा के लिए बिजनेस एडिये के बारे में तो अगर आप इसके बारे में जानना चाहते हो तो बने रहें इस वीडियो के साथ और जो वाई वंदो अपना किम्ती समय नकाल कर पहली तवा इस चैनल के साथ ताकि आपको इसी तरह की वीडियो हर समय और हर दिन ठीक है मिलती रहें तो चलिए शुरू कर लेते हैं आज की वीडियो जहां पर सबसे पहले जान लेते हैं कि अगर हम इस मॉर्निंग टाइम के बिजनेस को शुरू करते हैं तो हमें कितने पैसों की जरूर तो हुई तो जहां पर आप लोगों की जानकरी क्लिए उतारों कि अगर आप इस गाउं को शुरू करते हो के बल मॉर्निंग के टैम ठीक है बागी टैम नहीं तो आपको कम से कम 10,000 रुपे की जरूरत होगी ठीक है इससे ज्यादा की आपको जरूरत नहीं होगी हम बात कर लेते हैं कि हम कि याफर सवा सूबा कितनी कमाई हो सकती है 4-5 गंडे में तो जहां पर हम मोठा मोठी अगर देखे तो अगर आप 4-5 गंडे का साब लगा पर देखे तो आपको एक जार से लेके 500 लिच लेकर तक की कमाई हो सकती है अगर आप इसsi काम को 4-5 गंडे करते हो में जल्दी से हैं इस काम का नाम तो इस काम का नाम है दूद पैक्ट सप्लाई करना तो देखिए जहां पर बात कर लेते हैं कि आज के टैम में किसी के पास समय नहीं होता है कि वो बाहर दूद लेने जाएं तो अगर आप बड़े-बड़े शहरों में जहां फिर आप जहां पर रहते हो ठी है जैसे दिल्ली, मुंबवई, गुजरात, बिहार तो इन शहरों में अगर आप दूद बैक्ट सेल करते हो तो सोव सोव आप 3-4 गंटे अच्छी कमाई कर सकते हो इस काम को शुरू करके और यह एक तरह का आपका पार्ट टाइम काम होगा जो कि लाइफ टाइम तक चलेग और दूसरे नंबर पर इस काम को शुरू करने के लिए आपको कोई जादा पैसों की जुरूरत भी नहीं रहेगी तो यह था दोस्तों मौर्निंग टाइम में किये जने वाला चोटा सा बिजनेस जिसको आप बहुत ही कम पैसों के साथ शुरू करके आप 4-5 गंटे का एक ज से लेके 500 और प्या तक करान से कमा सकते हो तो वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक करना अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना इसके विना अगर चैनल के साथ पहली दवार जोटे थे तो प्लीज चैनल को जूरूर सब्सक्राब करें वीडियो को वीडियो के नीचे कमेंट करके बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी तो मिलते हैं दोस्तों एक नई वीडियो के साथ एक नई विजने सेड़े के साथ इसी समय और इसी चैनल पर वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बाब बताने वा थैंक यू वर्मच